आपने कई बार कुट्तों को गाड़ियों के पीछे जरूर भागते हुए देखा होगा आपके भी साथ कभी ना कभी ये गटना जरूर हुई होगी इस गटना के बाद सबकी तरह आपके मन में भी कई तरह के सवाल आते होगे अगर आप कार में हो तो कोई बात नहीं कुट्ते बाइक्स भी चड़ जाते हैं और ये इतना डरामा होता है कि हमें समझ नहीं आता है कि अब हम क्या करें और क्या नहीं करें अगर आपकी गाड़ी के पीछे भी कुट्ते दोरते है तो आपको बता दे कि उनकी आप से या आपकी गाड़ी से कोई दुश्मनी नहीं होती है बलकि आप ये आदत को कुट्तों के फित्रत कह सकते हैं पर खुत्ते आखे रज़ा करते क्यों है इसके पीछे का रीजन आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुत्तों का अपना इलाका होता है आपने ये कहावत तो जरूर सुनी होगी कि इलाका कुत्तों का होता है जी हाँ ये बात बिलकुल सही है पर असल कुत्तों की एक खासियत होती है कि वो जहां रहते है वहाँ एक एरिया निर्धारित कर लेते है और उसमें आने वाले कुत्तों के उपर वो भौकना शुरूर कर देते है एरिया निर्धारित करने के लिए कुत्ते उस जगह पर पेशाप कर देते है आप सभी को पता ही होगा कि कुत्तों की सुनी की शमता तो बहुत जोरदार होती है और इसलिए कुत्ते अपने इलाके में पेशाप करते है और उसकी गंद से पहचानते है कि वो इलाका उनका है इसमें आने वाले कुट्टे को इसलिए डराते हैं क्योंकि वो किसी को भी अपने एरिया में नहीं आने देना चाते है तो अब आप ये सोच रहे होगे कि कुट्टों का इलाका बनाना और घाड़ी के पीछे भागना इन दोनों का क्या connection है तो चलिए वो भी हम आपको बता देते हैं आपको बता दे कि जब कोई गाड़ी किसी कुट्टे के एरिया में खड़ी होती है तो वो उस गाड़ी में पिशाप जरूर कर देता है जब वो गाड़ी चलती है और दूसरे कुट्टे के एरिया से निकलती है तो उस एरिया के कुट्टे इस गन को सूम लेते है तो उनको लगने लगता है कि किसी दूसरे एरिया का कुट्टा उनके एरिया में आया है इसलिए कुट्टे गाड़ी पर भौकते है कुटों को हमेशा अपना इलाका उनकी हाथ से जाने का डर रहता है जब कोई ऐसी गाड़ी निकलती है जिसमें किसी दूसरे कुटे के पिशाप की गंद होती है तो वो ये सोच कर डर जाता है कि कई उसकी इलाके में किसी दूसरे कुटे का राज न आ जाए इसी डर से कुट्टा गाड़ी के पीछे भागता है और भौक कर उसको भुगाने का प्रयास करता है तो चलिए अब देखते हैं कि साइंटिस्ट इसके बारे में अच्छली क्या कहते हैं इस पर जब साइंटिस्ट ने रिसर्च किया तो वो भी इसी बात पर पहुचे कि कुट्टिर अपने इलाके को दूसरे कुट्टों से बचाने के लिए आप पर और आपकी गाड़ी पर भौकते हैं और इसका और कोई मतलब नहीं होता है तो जब आप ऐसी कोई सिचुएशन में नेक्स टाइम फर्स जाए तो डरे नहीं और चिलाए भी नहीं वहाँ से चुपचाप अपनी गाड़ी को निकाल ले इससे कुट्टे को अपना खत्रा कम होते हुए नजर आएगा और वो लोग भौकना बंद कर देंगे ओके गाइस तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए थांक यू